ऐगाइस किया हाद चोशान आपके आज हम बात करेंगे 3 private टाम प्राइवेट टाम कम्पनी स्क्राओं पर्यंट कराशन जा सबण्स चाहीं चे में करेंगे मैं आइसको प्रोड चाहांँ आज आपको कि अभाशन इस प्रbleara डाटा देखने को मिल रहा है आपको साथ जबस में कॉलिंग भी देखने को मिल रही है और उन प्लैंस में आपको comparatively यहाँ पर कम पैसे पेग करने पड़ेंगे इन प्लैंस को डिसकस करने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि मैं आप तक एसी और इंफॉर्मेटरी वीडियो लाता रहा हूँ अब सीधा साट करते हैं तो गाइस प्लाइस को डिसकस करें से पहले कुछ important चीज को डिसकस करें सबसे पहली बात इस वीडियो में वी जियो एटर के प्लाइन को डिसकस करूँगा मैं यहाँ पर बी एसल के पास बहुत सारे प्लाइन बहुत confusing प्लाइन तो उनके explain करने के लि इन तीनों company को छोड़के बी एसल में पोर्ट करवा दो तभी आपको सबसे दाज फाइदा होगा बी एसल में आपको सस्ते प्लाइस देखने को मिलते हैं इन companies में आपको comparatively काफी महंगे प्लाइन देखने को मिल रहे हैं तो अगर आपको आपके SIM में बस validity चाहिए तो मैं आपको recommend करूँगा BSNL का SIM अगर आपके area में BSNL के single अच्छे नहीं आते हैं अगर आपको calling भी कर रही हैं आपके SIM से तब मैं आपको ये वाले plan recommend करूँगा अब discuss करते हैं आज के plan सबसे प्लाइन सबसे प्लाइन डिसकस करें जियो के plans को अब जियो की एक बात मुझे काफ एक साथ रख दिये हैं तो अगर आपको separately plans देखने हैं तो आप देख नहीं पाऊगे जियो में आपको separately आपे plans देखने हो मिल जाते हैं कि 1GB का plan 2GB का plan वहाँ पर एकदम segment wise divided हैं तो ये बात मुझे जियो काफी अच्छी लगी तो सबसे पहला plan जो आप जियो में करवा सकते तो यह आपको per day के लिए पढ़ेगा 6.75 rupees per day एक चीज़ आपको इन सारे plans में ध्यान रखने है कि आपको किसी भी plan में unlimited 5 देखने हो नहीं मिल रहा है तो आप इस उमीद में plans को मत करवाना and second चीज़ कि जितने भी plans discuss करूंगा उनकी में per day value calculate करूंगा तब हमें यह देखना इजी देगा कि कौन सा plan में ज्यादा value for money पढ़ रहा है अब यह बात मेरी आप आगे समझोगे अब जो मैं Jio का plan आपको recommend करता हूं वो है 84 दिनों वाला अब 84 दिनों के लिए आपको इसमें pay करने है 479 rupees आपको इसमें data 6 GB data देखने को मिल जाएगा आपको इसमें 1000 SMS देखन जिसकी validity आपको पढ़ेगी 336 days की अब इसकी जो cost है वो है 1899 rupees अब इसमें आपको 24 GB data देखने को मिल जाएगा अब सबसे पहली बात यह plan मुझे बेकार इसले लगा क्योंकि अगर हम इस plan को 8LNV से compare करें तो उनमें आपको मिलेगा 365 days की validity इस plan में आपको 336 days की validity देखने को म पर फिर भी इस plan में आपको 24 GB data देखने को मिल जाएगा SMS आपको 3600 SMS आपको देखने को मिल जाएगे and calls आपको unlimited देखने को मिल जाएगी अब इस plan के अगर आप per day value calculate करो तो आपको यह 5.65 rupees देखने को मिलेगी और हमने 84 दिनों में देखी थी कि आपको per day value देखने को मिली थ तो आप यहाँ पे 84 देने वाला plan ही करवाना आपको इस plan में जियो को इतनी बड़ी commitment भी नहीं देनी पड़ेगी and आपको यहाँ पे सस्ते में काम भी हो जाएगा अब जब मैं इस वीडियो के लिए plans के लिए research कर रहा था तो मैंने जियो के plans देखे तो जब मैंने यह वाला plan देखा जियो का 1899 का जो मुझे पढ़ रहा था per day 5.65 rupees तो मुझे लगा per day wise इंडिया का सबसे सस्ता plan यहीं होगा but मैं गलत था जियो अब सबसे सस्ता नहीं रहा वी एंड एटल के पास ऐसा plan है जो इससे भी आपको सस्ता पड़ेगा per day में अब वो भी हम देखेंगे अगर आपको थोड़ा ज्यादा चाहिए तो आपको यहाँ पर डे वाले plans में आना पड़ेगा अगर आपको इस plan की per day value पड़ेगी 8.89 rupees पर डे जो की obviously काफी जादा है अगर आपको अपना सेम बस calling के लिए रखना है तो इसलिए यह plan मैं सबको recommend नहीं करता है यह plan वो ही लोग करवाना जिने per day data यहाँ पर चाहिए अब बात करते हैं V and ATL की अब इन दोनों की बात हम साथ में इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इनके most of the plans यहाँ पर सेम ही है जो जो differences हैं वो हम साथ यहाँ पर बात करते रहेंगे अब सबसे पहले वी की बात करते हैं अब वी में आपको बहुत सारे सस्ते सस्ते plans देखने को मिलेंगे जो आपको नहीं करवाने हैं अब क्यों नहीं करवाने हैं क्योंकि अगर आप उन्हें डिवाइड करोगे और पर डे वैल्यू निकालोगे तो वह plans पड़ेंगे सस्ते नहीं पड़ेंगे सबसे पहले आपको 155 का plan देखने को मिलेगा जिसमें आपको 20 दिनों के लिए एक जीप टाड़ी ठीटा दिखने को मिल रहा हैं calling के साब से next plan है जो 179 का मैंन आपको बताया यह आपको पढ़ेगा per day 7.45 rupees per day यह भी calling के साब से महंगा है तो यह भी आप नहीं करवाओगे अगला plan है 189 rupees का 26 दिनों की validity है यह भी आप नहीं करवाओगे क्योंकि इसमें आपको जो per day value पढ़ेगी 7.26 rupees per day तो यह वाले plans आप directly इन्हें देखकर मत करवाओगे ना क्योंकि यह value for money नहीं है यह सस्ते है but value for money नहीं है and एक और जो plan आपको ignore करना है वो है 98 rupees का यह plan तो बहुत ही बेकार है क्योंकि यह पढ़ेगा आपको per day value 9.8 rupees per day and इसमें आपको देखने को क्या मिल रहा है 200 MB data and 10 दिनों की validity है SMS आपको इसमें देखने को मिल नहीं रहे है and calls इसमें आपको unlimited देखने को मिल रही है तो भले ही यह plan आपको देखने को में सस्ता लग रहा है but यह plan बिल्कुल भी value for money नहीं है and V में आपको दो और plans देखने को मिलते है जिन में आपको talk time देखने को मिलता है वो भी plans आप मत करवाना क्योंकि वो भी बिल्कुल भी value for money नहीं है अब discuss करते हैं दोनों companies का पहला plan जो आप consider कर सकते हो करवाने की recommend में आपको यह भी नहीं करता क्योंकि इससे सस्ते plans आपको आगे देखने को मिलेंगे but yes आप इससे consider कर सकते हो यह plan है 1.99 रूपीस का आपको इसमें validity 28 देखने को मिलेगी and आपको 2GP data देखने को मिलेगा calls आपको unlimited देखने को मिलेंगी इस plan की per day value आपको पड़ेगी 7.107 per day जो की मेरे साब से सोड़ी जादा है इसकले मैं इस plan को recommend नहीं कर रहा था अब V and ATL का एक और plan है थोड़ा से आपको इसना कर्च करना पड़ेगा जिसमें आपको 3GP data देखने को मिल रहा है V में यह plan पड़ेगा आपको 2.18 रुपे का validity इसमें आपको पूरे 30 दिनों के लिए देखने को मिलेगी और आपको ATL में यह plan पड़ेगा 2.19 रुपे का Então ATL में आपको यह plan पड़ेगा 7.3 रुपीस per day और V में आपको यह plan पड़ेगा 7.62 रुपीस per day तो अगर आपको एक्स्रा डाटा चाहिए और एक्स्रा दो दिन भी चाहिए अपने प्लान में तो आप ये वाला प्लान करवा सकते हो and per day value आपको इसकी 6.58 रूपीज पर डे पढ़ेगी अब मेरे साब से जितने भी मैंने plans देखे तो मैंने यहाँ पर logic लगाया है जितने भी plans आपको per day 7 रूपे से कम पढ़ रहे हैं वो आप plans करवा सकते हूँ वो आपको value for money पढ़ रहे है अगर आप इसकी per day value calculate करो तो यह आपको पढ़ेगा 6.05 रूपीज पर डे काफी value for money plan है यह और इसमें आपको 6 GB data देखने को मिल जाएगा 84 दिनों के लिए calls unlimited देखने को मिल जाएंगी and SMS आपको Vee में 1000 SMS देखने को मिल जाएंगे यह plan काफी अच्छा है आप इसे करवा सकते हो but अब इन दोनों companies का एक plan मुझे अच्छा लगा है जो जियो से आपे अच्छा है और सस्ता भी है वो काँछा है साल भर का plan मैंने काहा था न एटल और वी में आपको साल भर का plan देखने को मिलेगा 365 days का on the other hand जियो में आपको देखने को मिल रहा था 336 दिनों का यह plan है वन ट्रिपल नाइन रुपीस का इस में आपको 24 GB data देखने को मिल जाएगा और दोनों companies में आपको unlimited देखने को मिल जाएगी वी में आपको SMS 3600 SMS देखने को मिल जाएगी अगर मैं 100 SMS पर डे आपको देखने को मिल जाएगे अगर मैं पर डे वेल्यू कल्कुलेट करूँ तो इसकी आपको पर डे वेल्यू पढ़ेगी 5.47 रुपीस पर डे अरे पर डे कल्कुलेशन में तो यह plan जियो से भी सस्ता पढ़ रहा है इंडिया का सबसे सस्ता plan बोल सकते हो अगर हम पर डे वाइज इनकी वेल्यू कल्कुलेट करें तो अगर आपको सबसे सस्ते में किसी प्राइवेट कंपनी में अगर आपको calling वाले plans चाहिए साल बर की validity चाहिए तो आपको खर्च करने पढ़ेंगे 1.999 रुपीस अगर आपने एक ही network में रहना है आपको पता है कि मैं नहीं छोड़ने वाला ना वी छोड़ने वाला ना एटल चोड़ने वाला तो आपको यहाला plan कर रहा सकते हो साल बर की चुट्टी आपको calling unlimited देखने को मिल जाएगी SMS भी देखने को मिल जाएगे आपको इसी जो cost पड़ेगी वह पड़ेगी कुछ 489 रुपीस अगर हम per day value calculate करें तो यह आपको पड़ेगी 6.35 रुपीस पर डे अगर यह plan 84 दिनों को होज़ा तो बहुत ही पड़ी होता तो इसकी आपको value पड़ती 8.82 रुपीस पर डे अफसोर्स यह plan बस 77 दिनों का है तो आप यह plan करा सकते हो बट मैं recommend नहीं करता इससे चाप 84 दिनों प्लान को रालना वह ज्यादा value for money है अगर आपको per day वाले plan चाहिए इसमें आपको per day data मिलता है तो V and ATL मैं आपको same plan देखने हो बिलेगा 299 रुपीस 28 दिनों का यह plan है और आपको 1 GB data per day इसमें देखने हो बिल जाएगा calls unlimited SMS भी आपको 100 SMS per day देखने हो जाएगा and यह plan आपको per day के value पढ़ेगी इस plan के आपको 10.67 रुपीस per day जो की काफी जादा है अगर आपको आपका SIM बस calling के लिए चाहिए तो so hopefully आप समझ गए होंगे कि अगर आपको इंडिया का सबसे सस्ता प्लान करवाना है तो आप एटल या वी का SIM ले सकते हो क्योंकि अब जियो इतना सस्ता नहीं रहा जितना पहले था अगर आपको सबसे सस्ते प्लान चाहिए तो आप भी एसल में पोर्ट करवा सकते हो वहीं पर आपको एकदम सस्ते की फाहिती प्लान देखनों मिलेंगे अगर आपको बस कॉलिंग प्लान चाहिए तो वीडियो अच्छी लगी आपको अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो चैनल स्ब्राइब कर सकते हो आप मिलते हैं नेक्स वाली वीडियो में जैंद